गो तो आज आपका अलजब्रिक एक्सराइब का एक्सराइज पूरा खतम वाला है उपको एक्सराइज की बात करें को कि आपका एलेमेंट यह हमने आपका कर सकते हैं तो इस वीडियो को जड़ा सब करेंगे और अब करेंगे तो हो सकता है कि concept आपका तुरह सा गड़ बड़ हो जाए तिए सारे questions बहुत ज़्यादा important है और सब ज़्यादा important आपका last question question number 12 है वो भी solve करके बताएंगे उसको कैसे solve करना है और वो अगर आपने solve करना सीख लिए आप यह बहुत ज़्यादा मैं solve करते हैं आप समझेगा इसको काफी easy है तो आप 8 को as it is 8 लिख दीजिए प्लस ब्रैकेट के अंदर है a-2 तो प्लस ए और प्लस इंटो माइनस इसका मतलब क्या होता है कि एक बार में प्लस का मिल्टिपला यह के साथ करूँगा एक बार माइनस के साथ करूँगा है ना य च्छोटा टीजीट है ठीक और 8 का बड़ा टीजीट है बड़े डिजीट के सामने काउं से साइन है प्लस है नेक्स प्लस इसक्स आंशर आ गया नेक्स वेस्टेस्ट प्लस टू इंटू इनुए माइनस टू अब देखिए इसको हम कैसे करते हैं तो का मिल्टिप्ला एक ब इसको बाहर लेते हैं तो देखिए माइनस अगर ब्रैकेट के बाहर इसका मुदलब क्या होगा कि माइनस का मिल्टिप्ला एक बार 8a के साथ होगा और एक बार 3 के साथ होगा होगा तो माइनस इडिया कि माइनस एट इनको प्लस ती क्या होगा मैनस bạnus 3 अब 6 और माइनस एट एक अप ध्यान दीजेगicar कि आप बोलो के सब्सक्राइब क्यों क्यूंआ क्योंकि इसके साथ में कोफिसेंट क्या है तो ए क्या है आपका एक वैरियेबल है और यह क्या है इक इसी तरीके से 7 फिर बोल रहा हूंकि एक बार इसका मुल्टिप्लाइस में, एक बार इसका मुल्टिप्लाइस में, अपना अंसर क्या जाएगा, P-3P और माइनस इंटू माइनस प्लस 3Q, यह आपका अंसर क्या आगया, minus x plus 5 minus 3 multiply x के साथ 3 1 के साथ तो minus 3 x और minus 3 क्लिरली बाद, क्योंकि 3 into 1 क्या होगा 3 होगा और minus के साथ तो minus तो अपना answer क्या आजाएगा minus x minus 3 x यह होगा minus 4 x और यह कि तो महा plus 5 minus 3 यानि कि plus 2 तो minus 4 x plus 2 आपका क्या आगा answer आगा 7th question इतना ही question है बाकि इसका आगा जोबी questions से फ़ी solve करा जाएगे क्या आपका 8a minus b और यह कि ओगा minus 7 क्योंकि plus b plus x minus minus b plus x minus minus 7 हना फिर क्या होगा plus 2a और plus x minus 2b अब यह कुछ का try क्या होगा यहाँ minus 2b है यहाँ minus b है तो minus 3b होजाएगा यहां 8 plus 2A कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 10A, minus B, minus 2B, minus 3B और यह आपका क्या हो गया? minus 7 यह हो गया आपका answer यह 10A, minus 3B, minus 7 यह आपका क्या हो गया? answer हो गया hope कि आपको सौन में आ रहा होगा तो यह था का question number 1 से लेकर के question number 7 था बहुत इसी था, उमीद करें आपको सौन में होगा कैसे solve किया है हमने वो भी आपको सौन में होगा आगे चले question number 8, 9, 10, 11 solve करते हैं और फिर 12 वाय question को last में solve करेंगी तो बहुत ज़दा important question है और वो आपको समझना बहुत ज़री कि वो concept कैसे लगेगा और किस concept था को हम solve करेंगा तो बहुत important है ध्यान जरूर दिजएगा चले इस पर इस करते हैं question number 8, solve करते हैं चले है question number 8, 9, 10, 11 solve कर लेते हैं बहुत important question है, बहुत यच्छे questions हैं इसको भी देखे कैसे solve होगा 3M minus, अब देखे क्या करना है अब यहां पर दो-दो brackets आने लगे आपको बहुत सारे brackets मिलेंगे इसको बोलते है small bracket, इसको बोलते है curly bracket, इसको बोलते है big bracket तो पहले हम किसको solve करेंगे, small bracket को solve करेंगे फिर कदली brackets को solve करेंगे फिर हम big brackets को solve करेंगे लेकिन सबसे पहले किसों करेंगे small brackets को करेंगे तो क्या है आपना 3M minus 2 का multiply कर दीजे तो यह हो जागा 2M और यह हो जागा minus 6 पता नहीं minus क्यों हो रहा कि minus 2 into plus 3 minus 2 into plus 3 कितना हो जागा 6 हो जागा अब 3M minus 2M कितना हो गया आपका यह हो गया M minus 6 यह आपका हो गया answer next question is a into a minus 3 minus 2 into b minus बहुत छोटा सा answer आगा देख ले a square minus a b minus b square plus a b आणा तो अब क्या होगा आपका minus a b से plus a b चला गया answer आगा a square minus b square clear? कैसे आया है? देखे आपको सुनने आएगा 2x minus 7 minus 3 into x plus 10 plus x बड़ा है जरूर है लेकिन जैसा मैंने बहुता है पहले हम क्या करेंगे च्छोटे ब्रैकेट को solve करेंगे देहान से देखेगा यह हो जाएगा 2x minus 7 minus 3x minus 3 plus 10 कितना हो जाएगा? minus 30 plus x है ना? अब यह कितना हो गया तो यह हो जाएगा 2x minus 7 और 7 minus 30 आप ड़ाइक लिजे minus 23 है ना? minus 23 minus 3x और plus x को भी मैं अंदर लेकर के आ जाता हूँ अब इस ब्रैकेट को भी remove कर देंगे तो आपका अंसर हो जाएगा 2x अब देखे जो minus है यह सब में एक multiply होगा है ना? किकी bracket के बाहर है तो minus into minus plus 23 minus into minus plus 3x minus into plus minus x तो 2x plus 3x 5x minus x यह अंसर क्या है आपका? 4x plus 23 यह आपका अंसर होगा है कैसे होगा है फिर से देखे 3 plus 2 5x 5x minus x 4x है ना? कहां से जाएगा 2x 7 minus 3x minus 30 तो 7 को 30 से minus क्या तो minus 23 आगया फिर 3x था 3x minus 3x 2x plus x किपना होगा आपका? ऐसे भी आप कर सकते हो बाकि इसको multiply करके भी कर सकते हो 2x minus minus plus 23 minus minus plus 3x minus into plus minus x फिर यह आपका होगा 2x plus 3x 5x minus x 4x plus 23 यह आपका answer होगा 11th अलो question देखे बहुत easy है बड़े में दिया हुआ है बट बढ़े में दिया हुआ है b2 minus b2 minus bc plus c2 अब देखें plus b2 से minus b2 का answer होगा अब आपके पास क्या बचा हो ध्यान से देखें b2 plus c2 minus बाहर है तो minus का multiply अंदर हो जगा यह minus bc और यह minus bc यह हो जगा plus bc और यह minus into plus minus c2 अब minus c2 से plus c2 भी गया तो आपका answer क्या आगा? b2 plus bc यह बहुत थी इजी क्वेशन थे हैं आपके चोगी क्वेशन नमर 8, 9, 10 और 11 था अब लास्ट क्वेशन आपका बचा क्वेशन नमर 12 जो कि बहुत ज़्यादा इंप्वर्टेंट क्वेशन है उस क्वेशन में टाइंग फ्रह से जादा लेगा लेकिन ध्यान से समझेगा मैं इंप्वर्टेंट कोई नहीं बात नहीं क्योंकि बहुत ज़्यादा और एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है देखिए मैंने बोलाना कि बहुत सारे ब्रैकेट्स आ गया है अब देखिए यहां करली ब्रैकेट भी है पहले स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे उसको रि और लिखिए माइन को जी आसा ही लिखिए पहले अंदर गी ब्रैकेट को सॉलॉरि कर लिजए तु अनियों गिप्छले अ ब्रैकेट को सॉल्व में ऑद्ले Capebrac im 7-15, कैसे किया मैंने एक बर इसका multiply और इसका इसमें, पिर इसका इसमें और इसका इसमें है. चलिए, अब ये bracket close, plus n, अब start होता है आपका करणि bracket, minus 15 minus, छिक तो क्या हो दो दो 7 in का अंदिर multiply कर देंगे, 7 in square minus minus plus 7 4's our 28 और nसात मैं है तो ये bracket तो गया, चोटा वाला, अब आगे प्लस 18 और बिग बैक यहां से बेखें आप लोग क्या करना है एन को मैंने एज़िटीज लिग दिया 15 को मैंने एज़िटीज लिग दिया अब मेंने फिटीज लिग दिया अब किया जाएगा यह प्लस यह माइनस म्फॉर खोर गुटीज लिग दिया जाएगा बिग बैके ख्लोज अब यहां पर देखें सबसे बढ़ा डिजिट कांस न क्यूब है तो 2N3-7N3 की माइनस 2N3-7N3 तो आपका अंसर क्या जगा है एन बाहर रहेगा माइनस 9N3 अब स्कॉयर की बात करें तो N2 28N2 कितना हो गया 29N2 28N2 और N2 कितना हो गया 29N2 अब एक सब देखें स्कॉयर दो गया अब एन की बात करें तो प्लस 15N से माइनस 15N गया और तो अपने बस बचा नहीं अब यह बचा 15 और यह बचा 18 और 15 29N3 प्लस 33N और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा तो यह तो जावा प्रशन नमर 12 जाकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और इसके लिए मैं बोला था कि वीडियो को स्कीप मत करेंगा तो कि स्टार्टिंग से आप वीडियो नहीं देखेंगा तो सम चाहिपा वीडियो को लाइक जरूर करें अपने प्रेंज के साथ सेर करें आज आपका क्लास 7 का खतम हो गया यह जब्रीक एक्षर्शन स्टार्वारा आने वाला होगा तो वह यहां है करेंदों करेंदे दोने के इंपॉर्टन लोग का चेशल सबसाइब दिख्रेंस है। सेवंथ वाले एट्थ का भी वीडियो देखें और एट्थ वाले भी सेवंथ का वीडियो जरूर देखें क्योंकि इससे आपका कंसेप्ट प्लियर होगा और सेवंथ वाले अगर इट्थ का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जल्दी मिलेंगे अपसे वीडियो लक्षर के अंदर तक के लिए All the best. Thank you.